अच्पन के दिनों में जब हम स्कूल जाया करते थे तो बारिस के मौसम में अचानक ही देश भक्ती के तराने हवा में गूजने सुरू हो जाते थे कुछ फिक्स कुछ रटे रटे कुछ जो हमें साच चलते थे वही गाने जो कानों में आदत के अनुसार आते रहते थे और हमें पता चल जाता था कि अब हमें कुछ बूंदी या एक आद लड़ू और एक छुटी मिलने वाली है ये बच्चों की उस समय की खुशी होती थी क्योंकि 15 अगस्त आना है और 15 अगस्त का हम इंतिजार करते थे अगर इतवार ना पढ़े तो हमारी खुशी का उस समय ठिकाना नहीं और हम 15 अगस्त को सुबह त्यार होके जाते थे और समय से पहले स्कूल पहुँच जाते थे शुतन्ता दिवस की छुट्टी है, उसके उपर ऐसा हुआ हो, मगर ऐसा नहीं है, दरसल वहाँ आमसभा होनी है, वहाँ कोई नेता आना है, एक जो जंडा है, जंडा हमारा है, वो फैराना है, कि वाच्चे तराना हवा में गुनना है, सारे बच्चों को मिलके जन्गर्ण मं दिन के अपने घर आना है, और घर भी आसानी से नहीं आना है, खोग घूमते फिरते आना है, क्योंकि उस दिन छुट्टी है, ये होता था, पंद्रे अगस्थ का स्वतन्ता दिवस का हमारा सारा का सारा बच्चपन का स्चडूल, जो आम बच्चे का गाउं में और छोटे स मिला है, बहुत जादा जो महा एक तरह से जो गगदार और जो महा देश-द्रोही लोग हैं, उनकी वजह से ये हमें दिन मिला है, इसको किसी ने बता या नहीं, महा नायक और नायक कुछ बना दिये, उन महा नायक को कहते नाम जैसे स्वहीद भगत सिंग या वीरागना जल अमर सहीदों में या जनों ने देश के लिए पुरा ब्रिदान दिया उनकी वज़य से ये दिन मनाया जाता है ये जो हमारे वीर अमर सहीद या विरांगना हमारे जलकारी बाई या हमारे सहीद जो भगध सिंग है या जो हमारे उधम सिंग है या जो हमारे ये जो सरमादादीन भंग ग्यानी है ये मारे किस्निय के क्योंकि इनको सहीद बना के धकने की परंपरा है इनको मारे जाने की गाथा कोई नहीं बताता किन लोगों की वजय से हमको ये 15 अगस्थ का दिन देखना मिला है और जिस पे हम अपना सीना चोड़ा करते हैं और जिस पे हम अपना जंडा फिराते हैं और देश भक्ति के गीत गाते हैं दरसल ये आया किन की वैसे है वो देश के गदार और जेश के कमिने सहीर कैसे हैं, इनके हत्यारे वो लोग कौन हैं। असल हमें उनके हत्यारों का, उन देश द्रोहियों का आज तक भी इत्यास किसने बताया नहीं। बुद्ध से पहले के समय या बुद्ध के बाद में समय जाएंगे, तो बुद्ध के पहले में जो मातंग राजा होते थे, वो एक यू धारे थे, जंगल में रहते थे, धंपद ऐसा बता था एक गाता के अंदर। बुद्ध के समय आपने देखा हैं, बुद्ध ने कितनी कि बात के समय उनमें जो मौरियवंस के सासक रहे हैं असोक और उनके सबसे बात के जो सासक रहे हैं जिनको महान रत बोलते हैं पाली में महान रत और वैसे उसको ब्रद रत बोलते हैं ब्रद का मतलब महान होता है जैसे असोक का महान भारत तो इसको ब्रद भारत ही बोल सकते हैं आली के हिसाब से ये महा भारत है और संसकाइत भासा के हिसाब से ये ब्रद भारत है तो आप इसको आम भासा में महा भारत बोलिए असोग के महा भारत के समय में राज बहुत बढ़िया चल रहा था सारी शीज़े बहुत बढ़िया थी और इसकी जो बाउंडरी है वो बहुत दूर दूर तक जा चुके थे इरान तक भी राज था और इधर थाइलेंड तक भी राज पहुंच गया था और उस समय का जो महा भारत है वो आज तक भी उस महा भारत को देखने को कहीं मिला नहीं वो आज तक भी छोटा भारत ही है खाली भारत बन के ही रह गया महा भारत का अब दर्सन नहीं होता अब तो कोई चीन जैसा देश भी आँख उठाता है गलवान घाटी में घुसके हमारे सीने पर चल जाता है इस्थिती बड़ी नाजुक और बड़ी कंभीर और बड़ी खतरनाग हो चुकी है तो ये जो महान भारत के जो नायक थे समराट असोक जिन्होंने पूरे इसको बड़ा भारत और महान भारत बनाया उसको भारत तक बनाने वाले छोटा छोटा करने वाले वो देश द्रोही वो कौन सी लोग है जिन्होंने कबजा किया ब्रंधत के उपर यानि जो महाद चत्थे राजा उनको मारा और फिर इस देश को महाभारत को अपने हातों में लिया और महाभारत को समाल नहीं पाए और महाभारत को धीद्रे करते करते भारत बनाके छोड़ दिया और इतने सारे लोग आए, डच आए, फ्रांसिसी आए, अंग्रेज आए, पुर्तगाली आए, अरब आए, मुगल आए, इतने सारे बाहर से इन्वेटर्स आए, वो सारे आ कैसे गए, वो लोग जिन्होंने सासन लिया, शासक लिया, वो लोग कौन थे, और क्यों उन्होंने बाहर के लोगों को अलाओ किया, क्यों बाहर के लोगों को उन्होंने कुछ नहीं कहा और आज तक भी उन्होंने कुछ बताया नहीं और क्यों उनकी बाते इत्यास में छुपाई गई क्या राज लेने वाले लोग और बहार से आने वाले लोग एक थे जो उनकी बात को छुपा बैठे या वो इतने नालायक और निकम्मे लोग थे या देश्द्रोई थे या वो बेफचारी लोग थे या वो कमिने लोग थे जिनोंने महा भारत का भारत बना दिया और एक बार भी कहीं लिखा नहीं जिक्र नहीं किया। कि भारत के 15 अगस्त के जो देश द्रोही हैं, भारत के जो 15 अगस्त के देश को गुलाम मनाने वाले जो महा गदार लोग हैं, वो लोग कौन हैं और वो भारत में कहां छुपे बैठे हैं। तो अब इतनी सारी कंपनी आ चुकी हैं, ये कैसे राज कर रही हैं, ये कैसे हमारे पैसे को दनादन दनादन अपने पास लेके जा रही हैं। अब ये हत्यारों से नहीं लड़ रही हैं अब ये हमारा मेहनत को हमारे पैसे को अपने देशों में ले जा रही हैं और कोई रोकने वाला है नहीं तब एक इस्ट इंडिया कंपनी थी अब इतनी सारे इस्ट इंडिया कंपनी आ गई हैं जोनोंने पूरा देशी लगबग माता दीन भंग ग्यानी दुवारा से सहीद नाहो सब अपना खुशी से और मंगल से रहें। टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं। पर सभी बुक कुपी राइट फिरी रहें। पर सभी राइट फिरी रहें। अपनी भासा में आप तक पहुँचा देते हैं। अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदलके या ऐसा का ऐसा शेयर इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सब ही देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब डाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद धम्मं सेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी धूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी धूतियं पी धम्मं मर्सेनं गच्छामी धूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी धूतियं पी सेन्गं सेनं गच्छामी बुखियं पी संदम सर्मं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्मं कच्छानी बुद्धं सर्मं कच्छानी ततियं पी संदम सर्मं कच्छानी